सेगमेंट को पढ़ने वाले हैं, राइट। लेकिन आज के सेगमेंट में पढ़ने से ज़्यादा समझने वाली चीज़ें ज़्यादा है। तो मैंने जो ये फ्लो चार्ट बनाया है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी ये फ्लो चार्ट अपने एनसीईआरटी में बना लीजिए, क्योंकि यहाँ पे जो लाइंस है वो आप समझना थोड़ा सा दिक्कत होता है स्टूडेंट्स को। तो ये फ्लो चार्ट अगर आप समझ लेंगे तो आपको आसानी हो जाएगी ये लाइंस को समझने में, राइट। तो पहले क्या समझते हैं, पहले समझते हैं कि जैसे हमने पढ़ा है बायोमोलिक्यूल्स मेटाबॉलिज्म में कि हमारा जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो है वो बहुत छोटे-छोटे बायोमोलिक्यूल्स के साथ बने हैं, राइट। वो बायोमोलिक्यूल्स बड़े हो सकते हैं, छोटे हो, हो सकते हैं, अलग क्लास के हो सकते हैं, अलग कैटेगरी के हो सकते हैं, राइट। तो बायोमोलिक्यूल्स क्या क्या है, जैसे लिपिड हो गया, प्रोटीन हो गया, एक्सेट्रा। ये बायोमोलिक्यूल्स जब एडवांस लेवल पे अपने आप से इंटरेक्ट करते हैं तो एडवांस लेवल पे ये आपस में इंटरेक्ट करके क्या बनाते हैं, आप-, आपस में इंटरेक्ट करके बनाते हैं cell organelles, right. Cell organelles क्या है, जैसे प्लास्टिड हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया। ये सेल ऑर्गेनेल्स जब आपस में इंटरेक्ट करते हैं एडवांस लेवल पे तो क्या बनाता है, सेल बनाता है। सेल्स जब आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो क्या बनाता है, टिश्यू बना देता है। बहुत सारे टिश्यूज जब आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो क्या बनता है, ऑर्गेन। बहुत सारे ऑर्गेन्स जब आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो क्या बनता है, एक ऑर्गेन सिस्टम बनता है। और वही स-, बहुत सारे ऑर्गेन सिस्टम को लेके बनता है एक ऑर्गेनिज्म, राइट। तो अगर इस फ्लो, पूरे फ्लो चार्ट को आप देखेंगे तो यहाँ पे जो सबसे छोटा वाला पार्ट है वो है बायोमो-, बायोमोलिक्यूल्स एंड सबसे बड़ा वाला जो पार्ट है वो है ऑर्गेनिज्म। तो छोटे, बहुत सारे छोटे पार्ट्स को मिलके एक बड़ा एडवांस पार्ट बनता है, फिर बहुत सारे एडवांस पार्ट को मिलके एक और एडवांस पार्ट, उससे एक और एडवांस पार्ट, उससे बहुत सारे एडवांस पार्ट और मिलके फिर एक और एडवांस पार्ट, ऐसे करके करते एक ऑर्गेनिज्म बनता है। तो क्या समझा हमने, बहुत सारे बायोमोलिक्यूल्स के इंटरेक्ट की वजह से सेल ऑर्गेनेल्स होते हैं, वहाँ से सेल, सेल से टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गेन, ऑर्गेन से ऑर्गेन सिस्टम एंड उसके बाद आता है ऑर्गेनिज्म। ये सब मिला के होता है ऑर्गेनिज्म। तो ऑर्गेनिज्म की शुरुआत कहाँ से हुई, बायोमोलिक्यूल से, राइट। तो ये फ्लो चार्ट प्लीज आप एनसीईआरटी के साइड में बना लीजिए तो आपको ये लाइन समझने में आसानी हो जाएगी। तो चलिए अब लाइन को देखते हैं क्या दे-, दे-, बोला गया है। All living phenomena are due to underlying interaction, मतलब जितने भी लिविंग फिनोमेनान्स है वो क्या है, वो है सिर्फ और सिर्फ इंटरेक्शंस की वजह से हैं। अंडरलाइंग जो इंटरेक्शंस है उसी वजह से बहुत सारे लिविंग फिनोमेना हम देखते हैं, right. Properties of tissue are not present in the constituent of cell, मतलब एक टिश्यू की जो प्रॉपर्टी है क्या वो एक सेल में प्रेजेंट है? नहीं, एक सेल में एक टिश्यू की प्रॉपर्टी प्रेजेंट नहीं है। वही यहाँ पे कहा गया है properties of tissue are not present in the constituent cell but arise as a result of interaction among the constituent cells. इसका मतलब क्या है, अगर हम देखेंगे एक सेल के अंदर, एक सिंगल सेल के अंदर एक टिश्यू की प्रॉपर्टी प्रेजेंट है? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। लेकिन जब बहुत सारे सेल्स आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो वो क्या बनाते हैं, तो वो एक टिश्यू बना देते हैं, राइट। तो एक सिंगल सेल में तो टिश्यू की प्रॉपर्टी नहीं है, लेकिन बहुत सारे सेल्स जब आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो जाके बनती है टिश्यू, राइट।
सिमिलरली यहाँ पे क्या आ गया, similarly properties of cellular organelles are not present in the molecular constituent but the organelle but arise as a result of interaction among the molecular components comprising the organelle. मतलब अगर हम लोग एक सिंगल बायोमोलिक्यूल मान लेते हैं प्रोटीन के अंदर, क्या प्रोटीन के अंदर प्लास्टिड का प्रॉपर्टी प्रेजेंट है? द आंसर इज नहीं, ऐसा नहीं है। कोई भी बायोमोलिक्यूल्स के अंदर एक सेल ऑर्गेनेल का जो कैरेक्टर है वो प्रेजेंट है या प्रॉपर्टीज जो है प्रेजेंट है? नहीं है। लेकिन जब बहुत सारे बायोमोलिक्यूल्स आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो बनता है एक सेल ऑर्गेनेली, राइट। तो इसी को यहाँ पे एलैबोरेट किया गया है। तो ये लाइन समझना बहुत सारे स्टूडेंट के लिए बहुत सारी दिक्कत वाली बात हो जाती है, तो इसीलिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज आप ये फ्लो चार्ट बना लीजिए, एग्जाम के टाइम ये बहुत हेल्पफुल होगा, ठीक है। उसके बाद और कुछ नहीं, उसके बाद यहाँ पे एक दिया गया है, इसको भी आप पढ़ सकते हैं, थोड़ा सा आप चाहिए तो आप पढ़ सकते हैं इसको भी। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है कि, आ, living organisms are living organisms are self replicating, evolving, self regulating interactive system capable of responding to external stimuli. मतलब क्या है, जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है वो क्या है, वो सेल्फ रेप्लिकेट कर सकते हैं, मतलब डीएनए रेप्लिकेशन, इवॉल्व हो सकते हैं आपस टाइम के साथ, सेल्फ रेगुलेट मतलब जितने भी अंदर जितने भी रिएक्शंस हो रहे हैं, जब जो सब कुछ हो रहा है वो हम लोग क्या कर सकते हैं, रेगुलेट कर सकते हैं एक organism. Interactive system capable of responding to external stimuli. Responding to external stimuli का मतलब है कॉन्शियसनेस, राइट। तो क्या हो गया उसका मतलब कॉन्शियसनेस। तो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या है, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म सेल्फ रेप्लिकेटिंग है, इवॉल्विंग है, सेल्फ रेगुलेटिंग भी है, और जो एक्सटर्नल स्टिमुली है उसके अगेंस्ट में वो रिस्पॉन्ड भी कर सकता है, राइट। अब यहाँ पे फिर से एक बार दिया गया है biology is the story of life of, uh, life on earth, मतलब ज-, लाइफ की जो स्टोरी है अर्थ पे, कि लाइफ कैसे आई अर्थ पे, लाइफ कैसे प्रोग्रेस किया over the period of time, और आज लाइफ कहाँ पे है, उसी स्टोरी को बायोलॉजी में बोला गया है। तो biology is the story of life on earth, right. Biology is the story of evolution of living organisms of earth, मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है उसने कैसे टाइम के साथ अपने, अपने आप को इवॉल्व किया है, उसी का स्टोरी है क्या, biology. Biology is the story of evolution of living organism on earth, right. All living organism present, past and future are linked to one another by the sharing of common genetic material but to varying degrees. मतलब क्या है इसका, जैसे ये पहले भी हमने पढ़ा था कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स आज इस दुनिया में प्रेजेंट है या इस दुनिया में बहुत पहले प्रेजेंट थे, सभी ऑर्गेनिजम्स एक दूसरे के साथ एक कॉमन, मतलब शेयरिंग, कॉमन अनदर बस sharing a common genetic material, मतलब एक दूसरे के साथ मतलब कॉमन की सिमिलरिटीज है जो शो करती है। और वो क्या है, वो क्या एक जेने-, कॉमन जेनेटिक मटेरियल। और जेनेटिक मटेरियल क्या है, दैट इज न्यूक्लिक एसिड। ये एनसीईआरटी में नहीं है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज आप इसको लिख लीजिए। हालांकि इसको पहले भी मैंने लिखा, लिखा दिया था, लास्ट जब मैंने कुछ लेक्चर दिया था वहाँ पे लिखा, लिखाया था आपको, फिर भी आप लिख लीजिए nucleic acid, but to varying degrees. Degrees, varying degrees मतलब क्या है कि बहुत सारे वेरिएशंस भी हो सकते हैं। ऐसा नहीं कि हम लोग, अ, कॉमन एक जेनेटिक मटेरियल शो कर रहे हैं, sharing a common genetic material, तो हम लोग सभी सिमिलर होंगे, राइट? ऐसा नहीं है, बहुत सारे वेरिएशंस भी हो सकते हैं with some variation also. So क्या है, all living organisms are linked to one another by the sharing of the common genetic material but to varying degrees. तो आज का जो, उम, मतलब सेगमेंट था वो यही था, राइट? तो आज के सेगमेंट में पढ़ने वाली बहुत सारी चीज़ें तो नहीं थी, लेकिन ये चीज़ें थी जो आपको समझनी थी, राइट? तो इसको प्लीज़ आप, ये फ्लो चार्ट को प्लीज़ आप एनसीईआरटी में बना लीजिए, बिकॉज एग्जाम के टाइम ये लाइन पढ़ना बहुत डिफिकल्ट होगा, लेकिन इसको अगर आप एक बार देख लेंगे तो आपको ऑटोमेटिक ये सारे लाइंस याद हो जाएंगे, राइट? तो आज यहाँ तक रखते हैं, कल फिर से मिलते हैं, ठीक है? चलो बाय।